निबंध गद्य साहित्य की एक प्रमुख विधा है, जिसे हिंदी साहित्य की एक आधुनिक विधा की संज्ञा दी गई है। इसका संबंध मानव की आत्म प्रकाशन की प्रवृत्ति से है। मनुष्य एक संवेदनशील प्राणी है। वो जगत के बहुविध व्यापारों का संस्पर्श पाकर तदजन्य विचारों, अनुभूतियों एवं आस्थाओं को प्रकट करता है। उसको सही आत्म प्रकाशन की प्रवृत्ति निबंध का सर्जन करती है। उसकी यह सर्जन प्रवृत्ति अपनी विराट भूमिका लेकर प्रस्तुत होती है। तात्पर्य यह है कि उसकी यह प्रवृत्ति साधारण विषय से लेकर गंभीर विषयों तक अपना दौड़ लगाती है। निबंध के कुछ समानार्थी शब्द प्राप्त होते हैं, प्रबंध रचना, लेख और संदर्भ। निबंध की परिभाषा क्या है वो हम अभी देखने जा रहा है। निबंध अंग्रेजी के एसे, फ्रेंच भाषा के एसाइज और लैटिन के एक्सियम के पर्याय के रूप में प्रचलित है, जिनके अर्थ है प्रयोग करना, मापना, तौलना आदि। फ्रांसीसी विद्वान मोंटाइन के अनुसार मेरे निबंध मेरे मन की स्वच्छंद उड़ान है। मैं अपने निबंधों में अपने आप को अध्येताओं के समक्ष उद्घाटित करने का प्रयास करता हूँ। डब्ल्यू ई विलियम ने लिखा है, निबंध गद्य रचना का एक बहुत ही लघु रूप होता है। उसमें मात्र आख्यान ही नहीं होता, वरना निबंधकार यत्र तत्र अपनी बातों को सिद्ध करने के लिए प्रसंगों को प्रसंगों का भी उल्लेख करता है। आचार्य रामचंद्र शुक्ल के अनुसार आधुनिक पाश्चात्य लक्षणों के अनुसार निबंध उसी को कहना चाहिए जिसमें व्यक्तित्व अर्थात व्यक्तिगत विशेषता हो। व्यक्तिगत विशेषता का यह मतलब नहीं है कि उसके प्रदर्शन के लिए विचार की श्रृंखला रही ही न जाए, ये जानबूझकर जगह जगह से तोड़ तोड़ दी जाए। भाषा से सर्कस वालों जैसे कसरतें या हठयोगियों जैसे आसन कराए जाएं जिनका लक्ष्य तमाशा दिखाने के सिवाय और कुछ न हो। अतः स्पष्ट है, शुक्ल जी निबंध को गंभीर विचारों की अभिव्यक्ति की सशक्त विद्या मानते हैं। वे यह भी कहते हैं कि गद्य कवियों की कसौटी है तो निबंध गद्य की कसौटी है। बाबू गुलाब राय का मत है कि निबंध उस गद्य रचना को कहते हैं जिसमें एक सीमित आकार के भीतर किसी विषय का वर्णन या प्रतिपादन एक विशेष निजीपन, स्वच्छंदता, सौष्ठव और सजीवता तथा आवश्यक संगति और संबद्धता के साथ किया गया हो। काव्य के रूप नामक आपकी रचना में हमें ये राय मिलेंगे। आचार्य हजारी प्रसाद द्विवेदी जी ने निबंध परिचय के प्राकथन में लिखा है, भावों या विचारों की प्रधानता उस शैली की रमणीयता के योग से जिस नवीन साहित्य का प्रचलन हुआ, उसे ही निबंध साहित्य की संज्ञा दी गई। आचार्य नंद दुलारी वाजपेयी निबंध परिचय नामक अपनी रचना में लिखा है, संपूर्णता का विचार न करने वाला गद्य रचना का ये प्रकार जिसमें स्वानुभूति की प्रधानता हो, विषय निरूपण में स्वतंत्रता हो, जिसमें लेखक का व्यक्तित्व पूर्ण रूप से प्रतिबिंबित हो, जिसकी शैली मौलिक तथा साहित्यिक कोटि की हो, निबंध कहलाएगा। डॉक्टर जगन्नाथ प्रसाद शर्मा का कथन है कि तर्क और पूर्णता का अधिक विचार न रखने वाला गद्य रचना का वो प्रकार निबंध कहलाता है जिसमें किसी विषय या विषयांश का लघु विस्तार में स्वच्छंदता एवं आत्मीयतापूर्ण ढंग से ऐसा कथन हो कि उसमें लेखक का व्यक्तित्व झलक उठे। साधारण विषय से लेकर दुरूह विशिष्ट विषय पर लिखा हुआ लेख निबंध है जिसमें निबंधकार का व्यक्तित्व, उसके हृदय एवं बुद्धि पक्ष का समन्वय, विषय को सुव्यवस्थित एवं सुसंगठित रूप में प्रस्तुत करने का शिल्प विधान, विषय को निरूपित करने की उनकी स्वच्छंद वृत्ति आदि विशेषताएं हों। संक्षेप में निबंध में ये विशेषताएं पाई जाती हैं। व्यक्तित्व का प्रकाशन, लेखक या पाठक के मध्य सीधा संबंध, संगठित और स्वतंत्र रचना, संक्षिप्त गद्य रचना, प्रभावपूर्ण शैली। निबंध के क्षेत्र। विषय प्रधान अथवा विषयनिष्ठ या वस्तुनिष्ठ निबंध, विषयी प्रधान या आत्मव्यंजक अथवा निजात्मक निबंध, इस दो तरह के निबंध हम हमें मिलेंगे। हिंदी साहित्य के निबंधों में ये सब गुण हमें देखने को मिलेंगे। अब हम समकालीन निबंध के बारे में थोड़ा विचार करेंगे। आधुनिक काल की विषय परिस्थितियों ने हिंदी साहित्य की विविध विधाओं के साथ ही साथ हिंदी निबंध साहित्य को भी बहुत प्रभावित किया। युग जीवन की जटिलता, व्यस्तता तथा राजनैतिक, सामाजिक, आर्थिक एवं सांस्कृतिक सांस्कृतिक समस्याओं का संकुल इसमें देख पाएँगे। इस काल के निबंधकारों में doctor Nagendra Gajanan, Madhav Muktibodh, doctor Vidyanivas Mishra, Nalin Vilochan Sharma, Prabhakar Machwe, Ramratan Bhatnagar, Ramvilas Sharma, Bhagirath Mishra, Indranath Madan, doctor Namvar Singh, Kubernath Rai, Dharmveer Bharti, Thakur Prasad Singh, Shiv Prasad Singh, Harishankar Parsai, Shrilal Shukla, Sharad Joshi, doctor Raghuvansh, Ramesh Kul Kuntal Megh, Rajkamal Chaudhary, Ravindranath Tyagi, doctor Shri Prasad जैसे ढेर सारे आलोचक एवं निबंधकार अभी हिंदी निबंधों को आगे ले चल रहे हैं। डॉक्टर नागेंद्र मुख्यतः आलोचनात्मक निबंधकार हैं। इनके निबंधों में शोध और समीक्षा की प्रवृत्ति दृष्टिगोचर होती है। गजानन माधव मुक्तिबोध एक गंभीर चिंतन और जीवन मर्म के वास्तविक अनुभाव अनुभावक थे। उनके निबंध मनुष्य के जीवन के संघर्षों को मूर्तिमान करते हैं। इनकी रचनाएँ अधिकांशतः कर्मवीर, हंस, कल्पना, ज्ञानोदय, धर्मयुग और साप्ताहिक हिंदुस्तान आदि में प्रकाशित हुई है। विद्यानिवास मिश्र, आचार्य रामचंद्र शुक्ल एवं हजारी प्रसाद द्विवेदी के बाद सांस्कृतिक संदर्भों में लोक परंपरा को रंजक एवं रोचक शैली में अभिव्यक्त करने वाला निबंधकार हैं। कुबेरनाथ राय हिंदी साहित्य के ललित निबंधकारों में महत्वपूर्ण है। इनके निबंधों में ललित निबंधों की विकासोन्मुखी कला दिखाई देती है। उनमें वैयक्तिक का वैयक्तिकता का सर्वत्र प्राधान्य है। आत्मपरक शैली में लिखे गए इनके निबंध पाठकों के रागात्मक संबंध स्थापित करने में सक्षम है। डॉक्टर शिवप्रसाद सिंह का निबंधों के निबंधों में शिखरों के सेतु, कस्तूरी मृग, चतुर्दिक आदि उल्लेखनीय है। बेचन शर्मा उग्र, अन्नपूर्णानंद, श्री कृष्ण प्रसाद गौड़, बैठल बनारसी, नर्मदा प्रसाद खरे, हरिशंकर परसाई, श्रीलाल शुक्ल, शरद जोशी, रविंद्र त्यागी आदि निबंधकारों के नाम भी यहाँ स्मरणीय है।
इन लोगों ने व्यंग्य हास्य के साथ, व्यंग्य हास्य के माध्यम से आधुनिक युग में युग में व्याप्त सामाजिक, साहित्यिक, राजनीतिक और समस, समस्याओं पर गंभीर विचार किया है। हरिशंकर परसाई ने हिंदी साहित्य में व्यंग्य विनोदपूर्ण लघु निबंध लिखने की अच्छी ख्याति प्राप्त की है। इनके अधिकतर निबंध साप्ताहिक हिंदुस्तान एवं धर्मयुग नामक पत्रिकाओं में प्रकाशित हुए हैं। श्रीलाल शुक्ल हिंदी साहित्य के व्यंग्य निबंधकारों में महत्वपूर्ण स्थान रखते हैं। साहित्य गीत, कला, यात्रा, संस्मरण, पुराणेतिहास आदि से अपरंपरित रूप से संबंधित है इनकी निबंध। इस प्रकार हिंदी का निबंध साहित्य अपने सम्यक रूप में भारत भारतेंदु काल से होता हुआ लगभग डेढ़ सौ वर्षों से वर्षों तक की यात्रा भी पूरी कर चुकी है।